दोस्तों यदि आप csc vle हो या फिर आप csc vle नहीं भी हो तो भी आप आधार का काम कर सकते हैं। इसके लिए आपको आईडी मिल रहा है। तो ये आईडी कैसे लेना है, क्या क्या इसमें अपडेट कर सकते हैं आधार के लिए, सभी चीजें हम लोग इसी वीडियो में जानने वाले हैं। दोस्तों आधार में डेट ऑफ बर्थ, नाम और address और भी बाकी चीजें बदलना बहुत ही आसान हो गया है। अब आप भी ये सभी अपडेट घर बैठे कर सकते हैं या फिर लोगों के लिए, अपने ग्राहक के लिए कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप csc vle हैं या नहीं भी हैं तब भी आप ये सर्विस को कर सकते हैं। इसके लिए कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आईडी लेना है, सभी चीज़ें हम लोग इसी वीडियो में जान। अब अपने आधार में सभी चीज़ें अपडेट कर सकते हैं, जैसे नाम, date of birth, email ID, mobile number, address, सभी चीज़ें आप अपने आधार में अपडेट कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग प्रोसेस को जान लेते हैं। दोस्तों ये सभी सर्विस को कैसे करना है, क्या प्रोसेस रहेगा, सभी चीज़ें हम लोग इसी वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। हेलो, मैं हूं Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए ताकि सरकारी और csc से जुड़ी सभी प्रकार का सर्विस आप तक सबसे पहले वीडियो के माध्यम से पहुंच सके। चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउजर को ओपन करना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है UIDAI और आपको सर्च कर लेना है। फर्स्ट में यहाँ पे आपको UIDAI का वेबसाइट दिख जाएंगे, इसमें आपको क्लिक नहीं करना है। नीचे आपको देखना है, यहाँ पे सेकंड में आपको माई आधार का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें भी आपको क्लिक करना नहीं है दोस्तों। नीचे आपको देखना है माई आधार, जिसके बीच में स्पेस नहीं है, इस पर आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज में चले जाएंगे। यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लॉगिन करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, जो कि आप आधार में ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको कोई भी आधार केंद्र जाना होगा, वहां पर आपको आधार नंबर में मोबाइल नंबर को लिंक कराना होगा। ये काम सबसे पहले आपको कर लेना है, उसके बाद ही आप अपडेट को घर बैठे कर पाएंगे दोस्तों, और अपने ग्राहक यानी कस्टमर के लिए भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने आधार में मोबाइल नंबर को लिंक करा लेना है। लिंक करा लेने के बाद बाकी अपडेट्स को खुद से कैसे करना है चलिए हम लोग जानते हैं। ऐसे लिंक आप करा लेते हैं, ये लगभग 24 घंटा में कंप्लीट हो जाता है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे आपको बाकी अपडेट करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। लॉगिन पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में आपको आधार नंबर फिल करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। आधार नंबर फिल करने के बाद नीचे आपको जो कैप्चा नजर आ रहे हैं, कैप्चा को फिल करके आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। सेंड ओटीपी पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं, आपके उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में ओटीपी जाएगा, जिसको आपको नीचे यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। यदि आपके मोबाइल में ओटीपी नहीं गया है तो आपको यहाँ पे कुछ सेकेंड बाद रिसेंड का ऑप्शन दिया जाएगा, आपको रिसेंड करके फिर से ओटीपी प्राप्त कर लेना है। देन आपको यहाँ पे फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर लेना। दोस्तों जैसे आप आधार से लॉगिन कर लेते हैं, यहाँ पे आपको आधार से रिलेटेड जितने भी सर्विस मिल रहा है ये काफ़ी है दोस्तों। आप इसमें से सभी सर्विस को आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में दिया है आधार डाउनलोड, यानी आप आधार को डाउनलोड भी यहाँ से कर सकते हैं। सेकेंड में यहाँ पे ऑप्शन दिया है दोस्तों ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड, यानी आप यहाँ से आधार पीवीसी कार्ड को भी ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि आपको डाक के द्वारा भेज दिया जाएगा, जिसका पेमेंट आपको पचास रुपये पेमेंट करना पड़ता है। तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन की बात हम लोग करने वाले दोस्तों। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है नाम, gender, date of birth, address update. ये सभी अपडेट आप कर सकते हैं, खुद से कर सकते हैं, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। या फिर यदि आप csc संचालक हैं तो अपने कस्टमर के लिए यहाँ से कर। सिंपली यहाँ पे तीसरा नंबर में क्लिक कर लेना है, जहाँ पे लिखा हुआ है नाम, date of birth, जेंडर, ये सभी को यहाँ पे अपडेट करने का ऑप्शन दिया हुआ है। इसमें क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में ऑप्शन दिया गया है दोस्तों अपडेट आधार ऑनलाइन, इसमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड टू आधार update पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे जितने भी आधार में आप अपडेट कर सकते हैं सभी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में दिया है आपका नाम, जो कि आप दो बार चेंज कर सकते हैं मिनिमम। यदि आपने पहले से चेंज किया हुआ है कुछ तो इसमें दोबारा से चेंज करने का ऑप्शन नहीं देगा, दो बार यदि आप यूज कर चुके हैं तो। क्योंकि ये लाइफ में सिर्फ दो बार ही चेंज करने का ऑप्शन दिया जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको सोच समझ के इसको अपडेट करना है कि आपका जो अपडेट वो बेकार नहीं जाए, दो बार से ज़्यादा नहीं हो। सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे दिया जा रहा है दोस्तों डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करने का, जो कि आपको केवल एक बार ऑप्शन दिया जाता है दोस्तों, यानी डेट ऑफ बर्थ केवल एक बार आप चेंज कर सकते हैं। यदि आपने एक बार इसको चेंज कर लिया तो आपको दोबारा यहाँ पे ऑप्शन देखने को नहीं मिलने वाला है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको डेट ऑफ बर्थ सही सही फिल करना है, जो कि आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट में दिया हुआ हो, क्योंकि एजुकेशन से जुड़ी जो भी मार्कशीट वगैरह है उसमें आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए आपको उसमें जो भी दिया हुआ रहेगा वो आपको अपडेट यहाँ पे कराना है, या फिर आपको जो भी जरूरी हो सोच समझ के इसमें अपडेट कराना है। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं तीसरा अपडेट का, जो कि है यहाँ पे जेंडर अपडेट। जेंडर अपडेट करने के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स की जरूरत नहीं पड़ता है, इसको केवल आप एक बार अपडेट कर सकते हैं। यदि आपका जेंडर में कोई मिसमैच है, जैसे आप यदि मेल हैं या फीमेल हो गया है, यदि आप फीमेल हैं मेल हो गया है, या फिर आपका कुछ भी इसमें मिस्टेक हो गया है, तो आप यहाँ से सिंपली इसको क्लिक करके इसको आप सुधार कर सकते हैं। इसके लिए कोई भी डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। सिंपली आपको इसको सही करने के बाद आपको फिफ्टी रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि आप ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों तीसरा यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है address चेंज करने का, जो कि आप खुद से कर सकते हैं। दोस्तों address चेंज आप खुद से कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना होगा कि address प्रूफ आपको लगाना है, जो भी सर्टिफिकेट में आपका address प्रॉपरली address मेंशन किया हुआ होगा, जैसे आपका वोटर कार्ड, जैसे और भी डॉक्यूमेंट्स जो आपका address को प्रूव करता है वो डॉक्यूमेंट्स आप इसमें लगा सकते हैं, या फिर आप अपने निवासी प्रमाण पत्र को भी इसमें लगा सकते हैं, यानी रेसिडेंटल सर्टिफिकेट को भी आप लगा के इसमें address को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अब हम लोग जान लेते हैं कि इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स किसमें पड़ने वाला है। जैसे आप यदि नाम को चेंज करना चाहते हैं तो नाम को चेंज करने के लिए सिंपली आप कोई भी क्लास का यानी मैट्रिक का मार्कशीट आप दे देंगे तो उससे आपका नाम को चेंज किया जा सकता है, यानी सुधार किया जा सकता है। इसमें आप वही सुधार कर सकते हैं जो कि आप प्रूफ दे रहे हैं दोस्तों, यानी मैट्रिक का यदि मार्कशीट दे रहे हैं तो उसमें जो भी नाम है वो नाम इसमें कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, यदि आपका नाम पहले से इसमें कुछ गड़बड़ है तो। दोस्तों यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए आप मैट्रिक का मार्कशीट यूज कर सकते हैं, क्योंकि आपका डेट ऑफ बर्थ भी मैट्रिक का मार्कशीट में दिया हुआ रहता है। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको आगे चल के मिलेगा, वो सभी ऑप्शंस को यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर आप डेट ऑफ बर्थ से जुड़ी कोई भी डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन किया हुआ हो। तो चलिए यहाँ पे हम लोग जान लेते हैं कि अपडेट कैसे करना है। सिंपली यहाँ पे जो भी अपडेट करना है दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ होगा। अब यदि आपका एक साथ में सभी प्रॉब्लम है तो सभी को एक साथ में अपडेट नहीं कर सकते हैं, आपको एक एक करके अपडेट करना होगा। जैसे मैं अभी मान लेता हूँ कि यहाँ पे नाम को करेक्शन करना है, तो यहाँ पे सिंपली नाम पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे प्रोसीड टू अपडेट आधार का ऑप्शन दिया जा रहा है, इसमें क्लिक कर लेना है। जैसे आपको दूसरा कोई अपडेट यहाँ पे करना है, जैसे डेट ऑफ बर्थ जेंडर या फिर address, तो उसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड आधार update पे क्लिक करना है। जैसे मैं नाम को चेंज करना चाहूँगा तो नाम के लिए यहाँ पे update का ऑप्शन दिया जा रहा है। यहाँ पे सिंपली आपको इंग्लिश में नाम को फिल करना है, hindi ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे सिलेक्ट सपोर्टेड डॉक्यूमेंट्स टाइप यहाँ पे पूछ रहा है, तो आपको नाम को चेंज करने के लिए ये सभी डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन दिया जा रहा है दोस्तों। यदि नाम को आप चेंज करना चाहते हैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप लगा सकते हैं। इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स आपको लगाना है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में दिया हुआ है, आप एक एक करके सभी चीज़ों को देख सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल है, disability ID card, driving licence और मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह, गवर्नमेंट आईडी कोई भी आपके पास है, इंडियन पासपोर्ट, किसान फोटोग्राफ पासबुक, मार्कशीट यदि आपके पास है, मैरिज सर्टिफिकेट, नेम और भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इनमें से यदि कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल है प्रूफ के लिए तो आप इसको यूज कर सकते हैं। सिंपली इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद नीचे आपको view update and upload documents पे क्लिक कर लेना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने चूज किया है उसको आपको पहले से स्कैन करके रख लेना है। स्कैन कर लेने के बाद उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ये दोस्तों आपको पीडीएफ फाइल में करना है, क्योंकि आपका यदि पीडीएफ फाइल रहता है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। इजीली आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। पीडीएफ फाइल जो है ये सपोर्टेड करता है दोस्तों। अपलोड कर देने के बाद यहाँ पे नीचे आपको हंड्रेड परसेंट शो हो जाएंगे अपलोडेड। Then यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बाकी कुछ चीज़ें एक्सेप्ट करना होगा। एक्सेप्ट कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट करते जाना है। बाकी चीज़ें जो भी आपको आएगा वो एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट कर लेने के बाद आपको पेमेंट जो ऑनलाइन आपको करना है दोस्तों वो आप कार्ड से भी कर सकते हैं, debit card, credit card use कर सकते हैं, नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं, यूपीआई यूज कर सकते हैं। ये सभी में से किसी भी चीज़ें को यूज करके आप फिफ्टी रुपये को पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करके सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेने के बाद आपको एक स्लिप जनरेट हो जाती है, उसको आप प्रिंट करके रख सकते हैं। ये जैसे प्रोसेस कंप्लीट करते हैं दोस्तों आपका अपडेट एक से दो दिन में कंफर्म हो जाएगा, आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। Then आप फिर से आधार कार्ड को डाउनलोड करके ये आप प्रूव कर सकते हैं कि आपका अपडेट सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। दूसरा ऑप्शन चेक करने का आपके पास ये भी है दोस्तों कि आप, आपका जो स्लिप डाउनलोड होगा उसमें भी आपका रेफरेंस नंबर से अपडेट स्टेटस को चेक कर सकेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।